Hello fighters and welcome back to channel. तो आज है फिफ्थ ऑफ November 2020। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं द हिंदू का एडिटोरियल, जिसमें कि मेनली दो आर्टिकल्स मुझे इंपॉर्टेंट लगे, तो वो दो आर्टिकल्स हम आज डिस्कस करने वाले हैं। जो पहला टॉपिक है the financial capacity of state is being weakened. जो फाइनेंशियल कैपेसिटी है स्टेट की वो धीरे धीरे कमज़ोर होती जा रही है। Uh, through various means in the uh, union government has sustainably reduced the fiscal resource capacity of a state. Union government ने क्या किया है, स्टेट की जो फिस्कल फाइनेंशियल कैपेसिटी थी रिसोर्स को कलेक्ट करने की, धीमे धीमे उसको क्या करते जा रहे हैं, कम करते जा रहे हैं। स्टेट गवर्नमेंट जिसके पास जो क्या होती है मेजॉरिटी होती है, जहाँ पे बहुत से लोग अपने लिवलीहुड के लिए, अपने डेली चीज़ों के लिए उस पर डिपेंड होते हैं, उसके पास क्या होता है, पूरे कंट्री का एक डेवलपमेंट प्रोग्राम होता है, उनके पास एक बहुत ही मेजॉरिटी में होता है, जो कि स्टेट में बहुत से लोग रहते हैं और most of the people are basically dependent on the state for their primary resources. अब स्टेट के पास इन सारे चीज़ों को पूरा करने के लिए जो रिसोर्सेज की नीड होती है वो धीरे धीरे क्या होते हैं, लोग जो हैं स्टेट पे ज़्यादा से ज़्यादा डिपेंड होते जा रहे हैं। लेकिन इस समय हो क्या रहा है, जो फाइनेंशियल कैपेसिटी है स्टेट की वो धीरे धीरे वीक होती जा रही है, क्योंकि आपको पता है इसमें पेंडेमिक की वजह से मोस्ट ऑफ द लोग अपने अपने होम स्टेट में ही हैं, तो इस वजह से जो होम स्टेट है, मतलब जो एक पर्टिकुलर स्टेट है, वहाँ पे बर्डन तो है, बर्डन बर्डन जो है वो अभी हमेशा कंपेरेबल थोड़ा ज़्यादा है, और इसलिए क्या क्या चाहिए उनको, ज़्यादा ज़्यादा रेवेन्यू चाहिए, ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें चाहिए, जिससे कि वो लोगों को अपने अपने स्टेट के लोगों को प्रॉपर तरीके से एक गाइड कर सके, चीज़ें दे सके, प्रोवाइड कर सकें। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है, उल्टा हो ये रहा है, जो भी उनको चाहिए हैं चीज़ें, जो भी रिसोर्सेज चाहिए हैं, वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, उनकी कैपेसिटी वो धीमे धीमे ख़त्म होती जा रही है, कमज़ोर होती जा रही है। ठीक है जी। अब देखिए जो पहले एबिलिटी थी स्टेट्स की कि वो अपने रेवेन्यू को एक्सपेंड कर सकते हैं, किसकी कर, कर सकते हैं, लेकिन जब से ये जीएसटी का रेजीम आया है वो सब भी धीमे धीमे ख़त्म होता जा रहा है, इवन ख़त्म ही हो गया है। आपको पता होगा ना, जब जीएसटी आया था तो स्टेट्स ने काफ़ी ज़्यादा हंगामा किया था कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, इससे तो हमारा रेवेन्यू ही घट जाएगा एंड ब्ला ब्ला ब्ला। तो सेंटर ने इस समय ये कहा था, मतलब यूनियन गवर्नमेंट ने ये कहा था कि आप जीएसटी को अप्लाई करो, आपके जो भी लॉस जा रहे होंगे उनको हम पे करेंगे आपको, ऐसा कहा था। लेकिन आपको ऐसा पता है इसमें पेंडेमिक की कंडीशन चल रही है, तो चीज़ें जैसी थी वैसी नहीं हो रही हैं, जैसी होनी चाहिए थी वैसे भी नहीं हो रही हैं, बहुत चीज़ें अलग ही हो गई हैं। आगे बढ़ते हैं। जो सेंटर का रिसोर्स मोबिलाइजेशन है वो होता था, था वो आता था सेंटर के पास और फिर वो डिवाइड हो जाता था सेंटर और स्टेट्स के बीच में। लेकिन इस समय क्या हो रहा है, जो दोनों मतलब जो यूनियन है और जो स्टेट है वो बहुत ही ज़्यादा फिजिकल फिस्कल एनवायरनमेंट चैलेंज को दोनों दोनों फेस कर रहे हैं। जो सेंटर है उस उसको उसको कुछ ऐसा सोचना चाहिए ना कि जिससे क्या हो, एक म्यूचुअल बेनिफिट सॉल्यूशन निकल सके, जिससे कि स्टेट्स को भी फ़ायदा हो और सेंटर को भी फ़ायदा हो, इस यूनियन को भी फ़ायदा हो। लेकिन रिपीटेडली ऐसा हो क्या रहा है, जो करंट और फ्यूचर फिस्कल कैपेसिटी है स्टेट की उसको ही बार बार रिपीट किया जा रहा है, कुछ चीज़ें जो जो सही नहीं चल रही हैं उनकी तरफ ध्यान ही नहीं दिया जा रहा है।
अब सिस्टमेटिकली होना क्या चाहिए था, शेयर मिलना चाहिए था स्टेट को, जिससे कि वो वहाँ पे अपने यहाँ वेलफेयर स्कीम्स जो हैं और बाकी सब चीज़ें जो है वो कंटिन्यू कर सकें, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। जो एक कट हो कट हो रहा है शेयर में, किसके स्टेट के रेवेन्यू शेयर में, वो धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है और इंक्रीज़ किया जा रहा है बाय यूनियन गवर्नमेंट। और साथ ही साथ जो एक फंड का पूल था उसको भी रिड्यूस कर दिया गया है। अब देखते हैं डिक्लाइनिंग डेवोल्यूशन क्या है। जो फाइनेंस कमीशन है वो भी रिकमेंड करता है कि जो जो यूनियन है उसको सेंटर का स्टेट्स रेवेन्यू में क्या है इंक्रीज़ करना चाहिए, लेकिन जो भी करंट गवर्नमेंट है वो इस चीज़ को बिल्कुल नहीं मान रही है, जो एक तरह से जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑब्लिगेशन है उसको डिस्कार्ड कर रही है। जो कि आपको पता ही है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी ऐसा मेंशन है कि सेंटर और स्टेट में चीज़ें ऐसे ऐसे होनी चाहिए, उनके बीच में क्या relation है वो भी मेंशन होना चाहिए। और अब आप मुझे बताओगे कौन से आर्टिकल के तहत सेंटर और स्टेट में relation को बताया जाता है। तो हाँ, बेसिकली हो ये रहा है कि यूनियन जो है वो इस चीज़ को भी डिनाई कर रही है, मतलब डिस्कार्ड कर रही है। अब 2014 से पहले होता क्या था, जो स्टेट है उसके पास जो फंड आता था, जो भी फंड आता था वो थर्टीन फाइनेंस कमीशन की जो प्रोडक्शन प्रोजेक्शन होती थी उससे भी ज़्यादा आता था। थोड़ा जूम कर लेते हैं। हाँ जी, अब ईयर 2014-15 में थोड़ी सी शॉकिंग चीज़ हुई, और शॉकिंग चीज़ ये हुई कि जो भी फाइनेंस कमीशन ने प्रोजेक्शन की थी कि स्टेट्स या लगभग इतना रेवेन्यू या फिर इतनी चीज़ें ले आएँगे, लगभग उन्होंने उससे 14 परसेंट लेस चीज़ें करी, जो कि धीरे धीरे आगे आने वाले टाइम में कम होता ही गया। वहीं अगर हम 2019 और 20 की बात करें तो ये माइनस थर्टी सेवन परसेंट तक रहा। श्रिंकिंग द डिविजिबल पूल, अब डिविजिबल पूल जो वो क्यों श्रिंक हो रहा है, कैसे श्रिंक हो रहा है वो भी देखते हैं। अब यूनियन गवर्नमेंट ने क्या किया है, बहुत सारे सेस और सरचार्जेस को लगा दिया गया है और साथ ही साथ अलाउ किया गया जो यूनियन का रेवेन्यू है उसको भी इंक्रीज़ किया, मतलब चूँकि जाहिर सी बात है अब किसी चीज़ पे सेस लग रहे हैं और सरचार्जेस लग रहे हैं जो कि जीएसटी के ऊपर ही लगाए जाते हैं, जाहिर सी बात है। तो इससे होगा क्या, जो यूनियन का रेवेन्यू होगा वो तो इंक्रीज़ होगा, लेकिन जो शेयर है स्टेट का वो नहीं इंक्रीज़ हो रहा, वो वैसे के वैसे ही रह रहा है। इवन कुछ केसेस में तो ऐसा हो रहा है कि जो भी टैक्स और सेस, जो टैक्स है उसको सरचार्ज और सेस से रिप्लेस भी किया जा रहा है। और इस केस में होगा क्या, जब टैक्स को सेस और सरचार्ज से रिप्लेस कर दिया जाएगा तो चीज़ें वैसे की वैसे ही रहेंगी। एग्जाम्पल दिया गया यहाँ पे पेट्रोल का, जैसे पेट्रोल और डीजल में क्या है, सेस तो लगाया जा रहा है, सरचार्ज तो लगाया जा रहा है, लेकिन जो कंज्यूमर है वो सेम प्राइस को पे कर रहा है, मतलब यूनियन के पास तो उतना ही जा रहा है जितना कि मिलना चाहिए, लेकिन स्टेट के पास जो चीज़ें आनी चाहिए, जो शेयर आना चाहिए, वो उनके पास नहीं आ पा रहा है। इसी तरह जो यूनियन है वो ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू को रखे जा रही है अपने पास, और इसके इसके वजह से हो क्या रहा है, स्टेट्स को उनका रेवेन्यू मिल नहीं रहा, उनका शेयर मिल नहीं रहा है, तो स्टेट्स जो हैं वो उन वो क्या कर रहे हैं, जो उनका शेयर है पूरे के पूरी चीज़ों को हैंडल करने का, कंट्रोल करने का, वो धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। अब वहीं 2014 से 15, 2014 15, 2019 20 की अगर हम बात करें तो इनके बीच में क्या था, जो सेस और सरचार्जेस थे, एक मिनट रुकिए, क्या है ये, सेस और सरचार्जेस थे वो आई थिंक बढ़ गया है, हाँ बढ़ गया फ्रॉम 9.3 परसेंट से थर्टी फिफ्टीन परसेंट तक। किसका? ग्रॉस रेवेन्यू ऑफ यूनियन का। आगे बढ़ते हैं हम, और इसको थोड़ा नीचे ये रहा, ठीक है जी। अब आ, क्या हुआ during two thousand nineteen and twenty two, जो कि एक्सपेक्टेड सेस था वो था ninety five thousand four hundred and forty four crore, जो कि एक बहुत ही अबनॉर्मल था, इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा रेवेन्यू था, इतना ज़्यादा एक्सपेक्ट किया गया था। ऐसा ऐसा माना जा रहा था कि जितना ये रेवेन्यू आ रहा है जीएसटी के अंदर अंदर, इससे किसी भी तरह के कॉन्टिजेंसी नीड को फुलफिल किया जा सकता है। इवन इसको एक्ट ऑफ गॉड भी कहा गया, जिसमें क्या होगा, सेंटर और स्टेट पे किसी भी तरह का बर्डन नहीं पड़ेगा। जो स्टेट है वो जीएसटी काउंसिल के पास गया, उसने कहा कि भाई आप यूनियन को बोलो कि वो इस साल जीएसटी शॉर्टफॉल को बोरो कर लें और उसको फुल्ली बोरो कर लें और क्या करें, उसको सेंटर में स्टेट में रिलीज़ कर दें। इससे होगा क्या, जो स्टेट है वो अपनी चीज़ों को आगे कंटिन्यू कर सकेंगे। और इसमें होगा क्या, यूनियन को किसी भी तरह का कोई भी डेप्ट या फिर इंटरेस्ट पे नहीं करने करना पड़ेगा। अगर जो एंटायर लोन है, ठीक है जी, उसको भी ले लिया जाए सेस और रेवेन्यू मिला के, और उसके बाद जो कंटिन्यू किया जाए तो भी लगभग जो चीज़ें जा रही हैं वो दो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के बियॉन्ड जाके रुकेंगी। अगर होता क्या है, तीन लाख का, तीन लाख करोड़ जीएसटी शॉर्टफॉल लिया जाता है स्टेट्स के द्वारा, तो भी सेंटर जो है वो कंपनसेट करेगी लगभग 1.8 लाख करोड़ का, मतलब जो रिमेनिंग 1.2 है वो तो स्टेट के पास जाएगा ही नहीं। और एक तरह से जो ये देखा जाए, ये किसी मतलब ये जो इम्पोज किया जा रहा है इसका कोई रीज़न नहीं है कि ऐसा क्यों किया जा रहा है। इनफैक्ट जो ये सब चीज़ें हो रही हैं, जो कि स्टेट के पास चीज़ें नहीं पहुंच पा रही हैं सेंटर की वजह से, सेंटर स्टेट में एक प्रॉपर क्या बोलते हैं बॉन्डिंग नहीं बन पा रही है, ये एक तरह से पूरा का पूरा जा रहा है। इस समय जो चीज़ें चल रही हैं इकॉनमी में उसको रिवाइव करने की जो ज़रूरत है स्टेट और सेंटर दोनों की, वो प्रॉपर सही में नहीं, सही से नहीं चल रही हैं। बहुत ही क्रूशियल टाइम है दोनों के लिए, सेंटर और स्टेट दोनों के लिए, तो ज़रूरी है कि चीज़ें अपने सही अपने तरीके से हों। अब लास्ट में आते हैं, ये एट द लास्ट कंक्लूजन है। स्टेट जो है एक फोरफ्रंट है डेवलपमेंट के लिए और जनरेट करते हैं अपॉर्चुनिटीज़ और ग्रोथ, ठीक है जी, एक पर्टिकुलर स्टेट में रहने वाले लोगों के लिए। अब जब स्ट्रॉन्ग स्टेट होगा तो वो स्ट्रॉन्गर इंडिया को लीड करेगा। अगर सिस्टमेटिक वीकिंग ऑफ स्टेट्स ऐसे चलती रही, ठीक है जी, तो ना ही तो ये फेडरलिज्म रह जाएगा और ना ही नेशनल इंटरेस्ट में रह जाएगा। तो ये सब पूरी चीज़ें हमने देख ली। अब जो इसका सेकंड टॉपिक है या फिर जो सेकंड इसका editorial मुझे इंपॉर्टेंट लगा वो था ये स्टार स्टेटस के बारे में on election commission powers. Star star status क्या होता है और इलेक्शन कमीशन के इसके तहत क्या पावर दी जाती हैं, मतलब स्टार सॉरी ईसीआई के पास क्या क्या पावर्स हैं उसके बारे में देख लेते हैं।
अब देखिए जो इस ई सी आई है उसका, उसके पास इतनी पावर तो है कि वो क्लीन और क्लीन और इंश्योर कैंपेन को लेके पूरा कर सके, ठीक है। अब एस सी ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट ने क्या है, स्टे लगा दिया है और किसके रिवोकेशन पे, on the status of the former M P C M जो कि कमलनाथ जी हैं, उन्होंने उन, उनको एक स्टार कैंपेनर का नाम दिया मिला था। लेकिन इसमें क्या हुआ, जो ई सी आई की पावर थी उसको सामने लाया गया और इसमें कहा गया कि इस ई सी आई का रोल ये है कि इंश्योर करे और इंश्योर और क्लीन करे कैंपेन को, जो भी कैंपेन चल रहा है। Justice A justice S A जो बो, बोबड़े हैं, इनका कहना है कि ई सी आई मतलब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास ऐसी कोई भी पावर नहीं है और इस, इस वजह पे इस चीज़ पे उन्होंने अपना ऑर्डर जो है वो सामने लेके आए हैं। मिस्टर नाथ जो कि ई सी आई, मिस्टर नाथ का जो ये पूरी चीज़ें हैं वो ई सी आई के सामने कब आई, जब एक डिजास्टरफुल पर्सनल रिमार्क हुआ एक बीजेपी वीमेन कैंडिडेट के लिए, ऐसा कहा गया। और ये ये कब हुआ इवन, ये तब हुआ जबकि पूरा कैंपेन चल रहा था ड्यूरिंग दी बाई इलेक्शन, जब कैंपेन चल रहा था तब ये सब चीज़ें हुई थी, उनके खिलाफ कुछ पर्सनल चीज़ें हुई थी वीमेन कैंडिडेट के, तो तब जाके ई सी आई ने कुछ चीज़ें मतलब बोलना शुरू किया कि ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए भाई। आगे बढ़ते हैं हम। ईसीआई के पास एक जो जनरल पावर है जो एक्सरसाइज करता है वो एक जनरल और प्राइमरी पावर्स होती हैं कि वो इलेक्शंस को करवा सके। हालाँकि उसके पास इस तरह की पावर भी होती है कि वो जो स्टेटस ऑफ कैंपेनर है उसको भी देख सके, समझ सके, लेकिन वो तभी कर सकता है जब मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को जो है ब्रीच किया जा रहा हो किसी कैंडिडेट के द्वारा, इसके अलावा वो नहीं कर सकता है। आफ्टर ऑल जो स्टार स्टेटस होता है वो वो इंश्योर करता है जो एक पर्टिकुलर पार्टी के लीडर हैं वो हेलीकॉप्टर से जाएँ, बहुत ही एक्सपेंसिव ट्रेवल्स को करें, जिससे कि क्या हो मोर टेरिटरीज और लोगों तक वो जा सकें, उनको समझा सकें अपने पार्टी के बारे में, क्या वेलफेयर स्कीम्स लेने वाले हैं, क्या करने वाले हैं फ्यूचर में, वो ये सब बता सकें। लेकिन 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 ये सब जो चीज़ें हैं वो किसी इंडिविजुअल कैंडिडेट के स्पेंडिंग लिमिट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, उनको ब्रीच नहीं करना चाहिए। ईसीआई जो है वो साइड करता है क्लॉजेस को कुछ, ये एमसी एमसीसी जो है वो कर, बार करता है कैंडिडेट्स को उनकी जो भी उनकी रिस्टोरिंग्स हैं, जिसको कि कहा गया है क्या, criticism of all aspect of the private life, जिसमें क्या है प्राइवेट लाइफ के सारे के सारे एस्पेक्ट को क्रिटिसाइज करता है जो कि पब्लिक एक्टिविटीज़ में के फेवर में नहीं है, of other labour of the party worker. I think यहाँ पे कुछ छोटा है, नहीं जी ठीक है जी। अब क्या हो, दो हज़ार उन्नीस बीस में ही केवल जो यूनियन, ओ I am sorry, ये ये पहले वाले का आ गया है, I am really sorry for this. हाँ आ, ये भी पहले वाले का ही आ गया है, हाँ जी यहाँ पे है। अब सेक्शन 77 जो है वो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 वो कहता है कि जो कैंडिडेट है, किसी कैंडिडेट का जो इलेक्शन एक्सपेंडिचर है Does leave it to political party, मतलब सेक्शन 77 जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 का है वो ये कहता है कि, कि किसी भी इलेक्शन इलेक्शन एक्सपेंडिचर का जो कैंडिडेट है वो रिलेट करता है इस चीज़ से कि कहता है कि क्या अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी है उसको आप खुद ही डिसाइड करने दो कि उसमें किसी कैंडिडेट का क्या रोल होगा, क्या स्टेटस होगा। लीड उसके बाद क्या होगा, वो खुद आएँगे मिलकर डिसाइड करेंगे उनका लीडर कौन होगा, और फिर एट द एंड क्या होगा, लीडर होगा एक लिस्ट तैयार करेगा, उस लिस्ट में स्टार कैंपेनर्स और कैंपेनर्स के नाम होंगे, जो लिस्ट फाइनली आगे पास की जाएगी। जो स्टार स्टेटस कैंपेन स्टेटस है वो आता है कुछ प्रिविलेजेस के साथ भी आता है, कुछ प्रिविलेजेस मिलती हैं स्टार कैंपेन कैंपेनर को, और वो क्या होती हैं, जो भी एक्सपेंडिचर होता है स्टार कैंपेनर का उसको इंक्लूड नहीं किया जाता है कैंडिडेट के एक्सपेंडिचर में। कैंडिडेट कौन सा कैंडिडेट, कैंडिडेट जो इलेक्शन लड़ रहा है उसी कैंडिडेट में, ठीक है जी। ईसीआई जो है वो कहता है जो स्टार स्टेटस का, का स्टार स्टेटस है वो एक्चुअली में एक राइट टू कैंपेन का विड्रॉल है। इसमें क्या होता है, without incurring electoral expenditure on candidates account, मतलब कैंडिडेट के अकाउंट से बिना कोई खर्चा वर्चा किए हुए जो उसमें निकालते हैं उसका एक तरह से विड्रॉल है, ठीक है जी। आ, तो ये हो गया पूरा चैप, पूरा हमारा आर्टिकल ख़त्म। तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा, आपको पसंद आया होगा। तो अगर आपको अच्छा लगा है, पसंद आया है, मेरी मेहनत, सुबह के पाँच बज रहे हैं आई थिंक, सो सुबह के पाँच बजे तक मैं ट्राई करूँगी पाँच साढ़े पाँच तक आपको लेक्चर्स मिल जाएँ, एटलीस्ट एडिटोरियल के तो मिल ही जाएँ। अभी इसके बाद भी आपको द इंडियन एक्सप्रेस का मैं ट्राई करूँगी एज सुन एज पॉसिबल हो पाए। तो चैनल को आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल जाए और आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकें। तब तक के लिए बाय बाय।